नमस्कार दर्शकों, मैं हूं kamal shrimali. पिछले कुछ दिनों से हम निरंतर बात कर रहे हैं भाग्य उदय की, कि भाग्य किस प्रकार से, किस प्रयास से, किस उपायों से भाग्य को और बलवान किया जा सकता है। सीधी सी बात है कि जब आपकी कुंडली है उसमें हर भाव के लिए कोई न कोई ग्रह उसका उत्तरदायित्व लेता है, कोई न कोई ग्रह उसका रिप्रेजेंटेटिव होता है, अर्थात उसका अधिकार उसके पास में होता है। भाव बारह हैं लेकिन ग्रह नौ हैं और उसमें से भी सात ग्रह मुख्य रूप से जिम्मेदार माने जाते हैं। सभी ग्रह कोई शुभ या अशुभ हो सकता है, सारे ग्रह कभी शुभ नहीं हो सकते, लेकिन हमारा विषय विशेष रूप से भाग्य है। हम इस समय भाग्य को ही विशेष रूप से महत्वपूर्ण दृष्टि से देख रहे हैं, वरना पूरी कुंडली देखने पर एक एक सब्जेक्ट भाग्य भी आता है कि भाग्य को कैसे प्रबल बनाया जाए। जब रत्न की बात करते हैं तो भाग्य को प्रमुखता से उसमें जोड़ते हैं। आज बात कर रहे हैं कन्या लग्न की, और कन्या लग्न की कुंडली में भाग्य का अधिपति होता है शुक्र, और शुक्र की आयु होती है पच्चीस वर्ष, अर्थात पच्चीस वर्ष की उम्र से उस व्यक्ति को भाग्योदय होता है या भाग्य का प्रभाव उसे ज़्यादा मिलने लगता है। शुक्र जैसा ग्रह जब कुंडली में प्रबल हो जाता है तो व्यक्ति सुख सुविधाएं, आराम पसंद में ज़्यादा अपना इंटरेस्ट रखता है, उसकी रुचि ज़्यादा होती है, चाहे संगीत में हो, चाहे नाटक में हो, चाहे एक्टिंग में हो, मॉडलिंग में हो, इन चीज़ों में उसका रुझान ज़्यादा होता है। क्यों? शुक्र इसी ग्रह का मालिक है, फिल्म इंडस्ट्री का मालिक है, एंटरटेनमेंट का मालिक है, अर्थात मनोरंजन के साधनों का मालिक शुक्र माना जाता है। और यूँ ग्रस्त में देखा जाए तो काम भाव का अधिपति शुक्र है। तो कन्या लग्न की कुंडली में शुक्र भाग्य का अधिपति, लग्न का अधिपति बुध, और कुंडली में आपकी बुद्धि का पंचम भाव बल, बुद्धि, एप्लीकेशन या संतान सुख, इसके लिए शनि जिम्मेदार है। जब हम भाग्य की बात करेंगे तब हम भाग्य के लिए सबसे ज़्यादा यही सोचते हैं, सुअवसर या कुअवसर, इसमें से कौन हमको मिलने वाला है या हमको क्या मिलने वाला है, और सुअवसर का उपयोग कैसे ज़्यादा किया जाए और कुअवसर से बचा कैसे जाए, नेगेटिव परिस्थितियों से कैसे बच सकते हैं और अच्छी परिस्थितियां उनका कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं। जब jyotishi के सामने कुंडली है तब वो समय देख करके आपको यह बतला सकता है कि इस समय यदि आप व्यापार करेंगे या रिस्क फैक्टर में जाएंगे तो ज़्यादा लाभ कमाएंगे, ज़्यादा गेन करेंगे, और टाइम नेगेटिव है तो बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। यदि आप रिस्क फैक्टर में गए तो लॉस उठाएंगे। ये सब समय के ही अधीन है। जब शुक्र की बात करेंगे तो शुक्र व्यक्ति को सर्विस से ज़्यादा बिजनेस में लाभ देता है, बिजनेस में ज़्यादा सफल बनाता है। कुंडली में बुध और शुक्र जब ज़्यादा बलवान हो जाएंगे तो वो व्यक्ति लॉजिकल ज़्यादा होगा, हर चीज़ के पीछे कारण ढूंढेगा और जिज्ञासु प्रवृत्ति ज़्यादा होगी, आर्ग्यूमेंट ज़्यादा करेगा और हमेशा एनालिसिस करने का गुण ज़्यादा होगा। और ऐसे ही व्यक्ति शुक्र और बुध जब कुंडली में बलवान होता है तो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में, कंप्यूटर इंडस्ट्री में, कोई ना कोई कम्युनिकेशन इंडस्ट्री इंडस्ट्री में ज़्यादा नाम कमाते हैं, क्योंकि उनकी बुद्धि उस प्रकार की होती है कि वो एक छोटे से बीज को वृक्ष के रूप में देख सकते हैं और सॉफ्टवेयर उसी का नाम है। जिन व्यक्तियों का कन्या लग्न है या जिन जातकों का कन्या लग्न है, मैं व्यक्तियों की बात नहीं कर रहा, व्यक्तियों का मतलब सिर्फ पुरुष से नहीं है, व्यक्तियों का मतलब सिर्फ लड़कों से नहीं है, जो भी जातक है जिनकी भी कुंडली कन्या लग्न की है उनकी मैं बात कर रहा हूँ। आपको अपने जीवन में जो सक्षम है वो हीरा पहन सकते हैं, लेकिन अधिकांश लोग सफ़ेद ओपल या जरकन ही पहन सकते हैं। अपने जीवन में भाग्य की प्रबलता के लिए, भाग्य को और बलवान बनाने के लिए, क्योंकि भाग्य से आपको सफलताएं ज़्यादा मिल सकती है, आप आप कम प्रयास में ज़्यादा दूरी तय कर सकते हैं। एक उदाहरण के रूप में आप ले सकते हैं, एक व्यक्ति साइकिल चला रहा है, पीछे की हवा उसको दबाव बना रही है तो सरलता से डेस्टिनेशन तक, अपने लक्ष्य तक पहुंच जाएगा, और ये सामने की हवा है तब उसे ज़्यादा परिश्रम करना पड़ेगा। तो भाग्य का अर्थ सिर्फ आपको सपोर्ट करना है, तो आप सरलता से अपने डेस्टिनेशन तक पहुंच पाएंगे कम समय में और कम परिश्रम के साथ में सफलता जब मिल जाए तो उसी को भाग्य बोलते हैं। अप्रत्याशित सफलता जब मिले, जब यकायक आदमी को अनचाही सफलता मिलने लग जाए तो उसके साथ में कोई न कोई अघटित भी घटित जरूर होता है, इसलिए सावधान रहने की जरूरत होती है। कन्या लग्न की कुंडली में यदि चंद्रमा मिथुन राशि का दसम भाव में हो, लग्न में बुध हो और शुक्र द्वितीय भाव में हो, ऐसा व्यक्ति अपने जिंदगी में बहुत ही भाग्यशाली होता है, राजयोग से संपन्न होता है और व्यक्ति को जो जो सुख सुविधाएं चाहिए वो सब उस व्यक्ति के जीवन में उपलब्ध होती है, उस व्यक्ति को जीवन में मिलती है। बुध कुंडली में उच्च राशि का हो जाएगा जब लग्न में होगा, शुक्र कुंडली में अपनी मूल त्रिकोण राशि का हो जाएगा जब सेकंड हाउस में होगा, और चंद्रमा जिसको बोलते हैं लाभ भाव का अधिपति होकर के कर्म से संबंध जोड़ेगा, तब ऐसी स्थिति में व्यक्ति को भाग्य का, व्यक्ति को जीवन का और व्यक्ति को लाभ का ये सब कुछ अवसर उपलब्ध होंगे। कन्या लग्न की कुंडली है तो आपको अपने जीवन में रोजाना देवी कवच का पाठ जरूर करना चाहिए। कर सकते हैं तो लक्ष्मी सूत्र अर्थात श्री सूक्त का पाठ करें। छोटा सा मंत्र है ओम श्रीम श्रियै नमः, इस मंत्र का ज़्यादा से ज़्यादा जाप करिए। यदि श्री यंत्र धारण कर सकें तो और अच्छा, नहीं तो अपने जीवन में हीरा, पन्ना और नीलम ये तीनों रत्न आप धारण करके अपने जीवन को और बलवान बना सकते हैं और ज़्यादा सुअवसर आपके आपकी ज़िंदगी में आ सकते हैं और आप अधिक सफल हो सकते हैं। आज हम उदाहरण लेते हैं एक कुंडली का। इस कुंडली के स्वामी जॉन श्री जॉन कैनेडी, जिनके नाम से आप भली भांति परिचित हैं। कन्या लग्न की उनकी कुंडली है और कुंडली में नवम भाव में, आपको स्क्रीन पर कुंडली दिखाई दे रही है, कुंडली नवम भाव में शुक्र भी विद्यमान है, बृहस्पति भी विद्यमान है, सूर्य भी विद्यमान है।
शुक्र की बात करेंगे, शुक्र स्वग्रही है। बृहस्पति की बात करेंगे तो बृहस्पति एक केंद्र के अधिपति भी हैं और वहीं सुख भाव के अधिपति भी हैं। जैसा कि मैंने कई बार बताया है कि व्यक्ति के भाग्य में सबसे ज़्यादा योगदान यदि कोई देता है तो लग्न। शनि के बारे में यह कहा जाता है कि शनि जिस भाव पर स्थित रहता है उस भाव को सदैव बलवान करता है और शनि की तीसरी दृष्टि सदैव अमृतमयी कही गई है। तो यहाँ एकादश भाव में जब शनि है, लाभ का कार्य करेगा, लाभ को और ज़्यादा प्रबल करेगा। और शनि इस कुंडली में जब फिफ्थ हाउस का मालिक है, फिफ्थ हाउस को त्रिकोण बोला जाता है, त्रिकोण का स्वामी शनि कुंडली में एकादश भाव में होकर वापस त्रिकोण को देखेगा, पंचम भाव को देखेगा। शनि की तीसरी दृष्टि लग्न को देखेगी और शनि की दसवीं दृष्टि लग्नेश को देखेगी, अर्थात लाभ को बलवान करेगा, लग्नेश को बलवान करेगा और अपने पंचम स्थान को भी बलवान करेगा। तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति एक एक कुशल राजनीतिज्ञ, एक बुद्धिमान और व्यक्ति के अंदर समय के साथ में चलने का सबसे बड़ा गुण होता है, वो इस व्यक्ति की कुंडली से परिभाषित होता है। तो ठीक इसके साथ में बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंट, बहुत ज़्यादा दयालु, बहुत ज़्यादा सामाजिक कार्य करने वाला व्यक्ति भी होगा, क्योंकि इनकी कुंडली में चंद्रमा लाभ भाव का अधिपति होकर के कुंडली में द्वादश भाव में, द्वादश भाव का चंद्रमा व्यक्ति को बहुत दयालु बनाता है, बहुत संवेदनशील बनाता है। तो ऐसी ही कुंडली है इनकी जिनका की लग्न कन्या है, जो कि आपका भी है। और यदि आपकी कुंडली में ऐसे योग हैं तो आप भी इतने बड़े आदमी बन सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ अपनी कुंडली के योगों को पहचानिए, क्योंकि हर कुंडली में कोई न कोई योग होते हैं, दुर्योग भी होते हैं। और अच्छे योग कुंडली में बहुत योग ऐसे राजयोग होते हैं जो व्यक्ति को नीचे से आसमान तक पहुंचा सकते हैं। उन्हीं योगों को आपको जानना है और उसके साथ में अपना जीवन आगे बढ़ाना है। हम कल बात करेंगे तुला लग्न की। तो तुला लग्न के जातक जो इंतजार कर रहे हैं, कल उनकी बारी है। तब तक स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।
Kamal Shrimali जी हर महीने मुंबई, पुणे, दिल्ली में भी उपलब्ध होते हैं। यदि आप इन शहरों में रहते हैं या इन शहरों के आसपास रहते हैं और kamal shrimali जी से पर्सनली मिलकर astrology, न्यूमरोलॉजी, जेमोलॉजी और वास्तुशास्त्र कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप इन नंबर्स पर डायल करके पहले से ही उनसे मिलने की अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। और अगर आप घर बैठे ही फोन पर kamal shrimali जी से astrology, न्यूमरोलॉजी, जेमोलॉजी और वास्तुशास्त्र कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप इन फोन नंबर्स पर डायल करके घर बैठे ही फोन पर कंसल्ट कर सकते हैं। kamal shrimali जी को आप अपने शहर में vastu विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। अब भारत के किसी भी शहर या दुनिया के किसी भी देश में क्यों ना रहते हों, यदि आप अपने घर, ऑफिस, फैक्ट्री, शॉप, शोरूम के लिए vastu विजिट करवाना चाहते हैं या फिर नक्शा दिखाना चाहते हैं तो इन फोन नंबर्स पर फोन करें और अपॉइंटमेंट के लिए प्रोसीजर जान लें।